जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सुनते हैं माघ मास महात्म्य छठे अध्याय की कथा। माघ मास का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। माघ मास में गंगा स्नान करना, दान पुण्यों का कार्य करना, भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करना, यह बड़ा ही लाभकारी माना गया है। माघ मास में देवता भी धरती पर आकर के गंगा स्नान करते हैं। माघ मास में गंगा स्नान करने से सभी तापों और पापों से मुक्ति प्राप्त होती है। मनुष्य के जब सब ताप और पाप नष्ट होते हैं, तभी उनके पुण्यों का उदय हो पाता है। तब जाकर के उन्हें सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। माघ मास में गंगा स्नान के दौरान माघ मास महात्म्य का कथा भी अवश्य ही श्रवण करना चाहिए। तो आइए सुनते हैं माघ मास महात्म्य छठे अध्याय की कथा। तो बोलिए प्रेम से भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय, भगवान श्री कृष्ण की जय। पूर्व समय में सतयुग के उत्तम निषेध नामक नगर में हेमकुंडल नाम वाला कुबेर के सदृश धनी वैश्य रहता था, जो कि कुलीन, अच्छे काम करने वाला, देवता, अग्नि और ब्राह्मण की पूजा करने वाला, खेती का काम करता था। वह गौ, घोड़े, भैंस आदि का पालन करता था। दूध, दही, छाछ, गोबर, घास, गुड़, चीनी आदि अनेक वस्तु बेचा करता था, जिसने बहुत सा धन इकट्ठा कर लिया था। जब वह बूढ़ा हो गया तो मृत्यु को निकट समझकर उसने धर्म के कार्य करने प्रारंभ कर दिए। भगवान विष्णु का मंदिर बनवाया, कुआं, तालाब, बाबरी, आम, पीपल आदि वृक्ष के तथा सुंदर बाग बगीचे लगवाए। सूर्योदय से सूर्यास्त तक वह दान करता, गांव के चारों तरफ जल की प्याऊ लगवाई। उसने सारे जन्म भर जितने भी पाप किए थे उनका प्रायश्चित करता था। इस प्रकार उसके दो पुत्र उत्पन्न हुए, जिसका नाम उसने कुंडल और विकुंडल रखा। जब दोनों लड़के युवावस्था के होते तो हेमकुंडल वैश्य गृहस्थी का सब कार्य सौंपकर तपस्या के निमित्त वन में चला गया और वहां भगवान विष्णु की आराधना में शरीर को सुखाकर अंत में विष्णु लोक को प्राप्त हुआ। उसके दोनों पुत्र लक्ष्मी के मद को प्राप्त होकर बुरे कर्मों में लग गए। वैश्यागामी वीणा और बाजे लेकर वैश्याओं के साथ गाते फिरते थे। अच्छे सुंदर वस्त्र पहनकर सुगंधित तेल आदि लगाकर भांड और खुशामदियों से घिरे हुए हाथी की सवारी और सुंदर घरों में रहते थे। इस प्रकार ऊपर बोए बीज के सदृश वह अपने धन को बुरे कामों में नष्ट करते थे। कभी किसी सतपात्र को दान आदि नहीं करते थे, ना ही कभी हवन, देवता या ब्राह्मण की सेवा तथा विष्णु का पूजन ही किया करते थे। थोड़े दिनों में उसका सब धन नष्ट हो गया और वह दरिद्रता को प्राप्त होकर अत्यंत दुखित हो गया। भाई, जन, सेवक, उपजीवी सब इनको छोड़कर चले गए। तब इन्होंने चोरी आदि करना प्रारंभ कर दिया और राजा के भय से नगर को छोड़कर डाकुओं के साथ वन में रहने लगे और वहां अपने तीक्ष्ण बाणों से वन के पक्षी, हिरण आदि तथा हिंसक जीवों को मारकर खाने लगे। एक समय इसमें से एक पर्वत पर गाय जिसको सिंह मारकर खा गया और दूसरा वन को गया जो काले सर्प के डसने से मर गया। तब यमराज के दूत उन दोनों को बांधकर यम के पास ले आए और कहने लगे कि महाराज, इन दोनों पापियों के लिए क्या आज्ञा है? इस प्रकार से माघ मास महात्म्य की छठे अध्याय की कथा पूर्ण हुई। अब आगे की कथा के लिए सातवां अध्याय सुनने के लिए हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। मैं प्रत्येक दिन सुबह चार बजकर पैंतालीस मिनट में एक एक अध्याय अपलोड करता हूं। आप प्रत्येक दिन एक एक अध्याय का माघ मास का कथा श्रवण कर सकते हैं। मिलते हैं फिर अगले अध्याय के साथ। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद। आप सभी भक्तों के ऊपर भगवान श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी का कृपा सदैव बना रहे। सभी सदा स्वस्थ रहे और सदा खुशहाल रहे।